फैमली वेग्राउंड अच्छा होने से बेटा अच्छा होगा जरूरी नहीं है लेकिन मैं पुलक सागर आपको कहता हूँ कि आपको यह अपनी बेटी की साधी करना है उसके हाथ पीले करना है उसका रिस्ता ले करके जाना है तो ना घर देखना ना परिवार देखना ना पिता जैसा है बेटा बैसे होगा कोई जरूरी नहीं है माता जैसी है बेटा बैसे होगा कोई जरूरी नहीं है ध्यान रखना लेकिन यह बिल्कुल जरूरी है कि दोस्त जैसे होंगे लड़का बैसा दोस्तों का वेग्राउंड देखो आप यह देखो किसके साथ उठता है किसके साथ बैठता है कहां जा माबाप से छिपके काम करते हैं लड़के माता पिता को पता नहीं चलता दोस्त सड़कों पे बाहर क्या करते हैं किसी भी बेटी की साधी करो तो लड़के के दोस्तों के बारे में जानकारी जरूर लेना यदी लड़का अच्छा होगा तो अच्छे लोगों की संगती में उठता बैठता होगा वो लड़का यदी खराब होगा तो गलत लोगों की संगती में उठता आदमी जैसे मावाप होते हैं बैसा नहीं होता जैसे दोस्त होते हैं आदमी बैसा हुआ करता है ध्यान न रखिए, माने बर एक सीख दी है मैंने आपको इस पर कोई ध्यान नहीं देता है आप बताईए न एक बेटा सही गलत किसकी बज़े से होता है बाप की बज़े से मा की बज़े से नहीं मेरे भाई एक सरावी बाप भी चाहता है कि मेरा बेटा सराव न पिए ध्यान रखना एक जुआड़ी भी चाहता है कि मेरा बेटा जुआण न खेले और एक बेस्या भी चाहती है कि मेरी उलाद इस गंदगी में जीवन न बिटाए ध्यान रखना एक चोर ने भी इस सपना नहीं देखा होगा कि मेरा बेटा चोर वने कोई मावाप और रात को जूट बोलना नहीं सिखाते हैं कोई माता पिता शराप पीना नहीं सिखाते हैं कोई माता पिता सिगरेट पीना नहीं सिखाते हैं सिगरेट पीने वाला बाप भी चायता है कि मेरा बेटा सिगरेट ना पिये ध्यान रखना मा उमेश सिगरेट पीना कोन सिखाता है दोस्त सिखाते हैं सबसे पहले शराब पीना रिष्टेदार या माबाप ने नहीं सिखाया शराबी बाप भी नहीं सिखाता है कि बेटा तू पी ले ध्यान रखना लेकिन सबसे पहले शराब पीना कोई सिखाता है तो दोस्त सिखाया कर पिछड़ा हुआ आदमी दुनिया चांद पे पहुंच गई तू अगर बत्ती में लटका है ध्यान रखिए मानिवार ऐसे बहकाने वाले बहुत मिलेंगे जिंदगी मैं मानिवार मैं तो कहता हूं यदि बिगाडने वाले दोस्तों से तो बिना दोस्त की जिंदगी गुजा संगती ना करो जो हमारी जिंदगी को बरबात करके रख दिया करते हो मानिवार आप सोचिए जीवन में संगती का बहुत असर पड़ता है एक पानी की बून जो आकास से गिरती है और यदि वही पानी की बून किसी नीम के पेड़ में चली जाए तो उसका स्वाद कैसा हो जाता है मेरे भाई बताइए कड़वा हो जाता है नीम जानते हैं नहीं जानते हैं तो बोलो ना जानते हैं नहीं तो मैं समझदा तुमको जानते ही नहीं हो एक नीम के पेड़ में चला जाए तो स्वाद उसका कड़वा हो जाता है वही पानी की बून गन्ने के खेत में च चली जाए तो कपूर बन जाया करती है। के संगती के कारण से किसकी संगती करी उसने मोती बना सीप की संगती से और जहर बना साप की संगती से ध्याना रखे